इस बार दीपावली पर काश ऐसी बारिश आए जिसमें अहम डूब जाए, मतभेद के किले ढह जाएं, घमंड चूर चूर हो जाए, गुस्से के पहाड़ पिघल जाएं, नफरत हमेशा के लिए दफन हो जाए और हम सब मैं से हम हो जाएं। राधे राधे। sharmaji Ki Kahani चैनल पर आप सबका हार्दिक हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। दीपावली के पाँच दिवसीय त्योहार की एडवांस में बहुत बहुत बधाई। दिवाली का त्योहार नज़दीक है। इस साल दिवाली 4 नवंबर 2021 गुरुवार को मनाई जाएगी। हिंदू पंचांग के अनुसार दीपावली का त्योहार कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को मनाया जाता है। इस दिन माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा करने का विशेष महत्व है। ज्योतिष आचार्यों के अनुसार इस साल ग्रहों के दुर्लभ संयोग दिवाली के दिन बन रहे हैं। दिवाली के दिन चार ग्रह एक साथ एक ही राशि पर विराजमान होंगे। इस वजह से इस साल की दिवाली अत्यंत शुभ मानी जा रही है। तो आप सब भी इस दिन माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा करें और उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। दिवाली का शुभ मुहूर्त। सबसे पहले आपको दीपावली का शुभ मुहूर्त बताते हैं। दिवाली की अमावस्या तिथि 4 नवंबर को सुबह छः बजकर पाँच मिनट से प्रारंभ होकर 5 नवंबर की सुबह दो बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगी। दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त शाम छः बजकर दस मिनट से रात आठ बजकर बीस मिनट तक है। तो आप उस समय लक्ष्मी का पूजन कीजिए, गणेश जी का पूजन कीजिए। अगर इस समय में न कर सकें तो आप रात्रि में किसी समय भी पूजा कर सकते हैं, क्योंकि विशेष शुभ मुहूर्त लक्ष्मी पूजन की कुल अवधि एक घंटे पचपन मिनट है। वैसे तो हर रात दिवाली है, यानी कि दिवाली की रात के अंदर आप कभी भी पूजन कर सकते हैं। धनतेरस से भाई दूज तक पाँच दिवसीय त्योहार के कार्यक्रम। इस बार धनतेरस 2 नवंबर 2021 को मनाई जाएगी। हिंदू पंचांग के अनुसार धनतेरस का त्योहार कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को मनाया जाता है। इसे धन त्रयोदशी या धन्वंतरी जयंती भी कहते हैं।
इस दिन सोने, चांदी, पीतल, तांबे की वस्तुएं खरीदें, भगवान धन्वंतरी की पूजा करें। संध्याकालीन समय में एक बड़ा तेल का दीपक जलाएं, उसमें कोड़ी डालें और घर के सभी सदस्य हाथ में चावल लेकर दीपक की पूजा करें। इसके अगले दिन नरक चतुर्दशी यानी कि छोटी diwali मनाई जाती है। 3 नवंबर 2021 को मनाया जाने वाला यह त्यौहार रूप चौदस के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन प्रातःकालीन समय में जल्दी उठें, महिलाएं जो है अच्छे से स्नान करके खूब श्रृंगार करें और फिर गणेश जी व लक्ष्मी जी की पूजा करें। दीपावली का शुभ अवसर और मुहूर्त मैंने आपको बता दिया है। diwali के अगले दिन आप गोवर्धन पूजा करें। इस दिन गोबर से गोवर्धन बनाएं, उसके 36 प्रकार के पकवान बनाकर पूजा करें और उसके अगले दिन यानी कि 6 नवंबर 2021 शनिवार को भाई दूज का त्यौहार मनाया जाएगा। भाई दूज का त्यौहार भाई बहन को समर्पित है। इस दिन बहनें अपने भाइयों के तिलक लगाती हैं, उन्हें नारियल देती हैं और भाई भी अपनी बहन को उपहार स्वरूप बहुत सारी गिफ्ट्स देते हैं। तो इस दिन जो भाई अपनी बहन के घर भोजन करता है तो उसे कभी भी यम के दूत लेने नहीं आते हैं। तो आप सबके लिए ये दीपावली का 5 दिवसीय त्योहार मंगलमय व कल्याणकारी हो, यही हम सब की कामना है। तो आप ये त्योहार सब धूमधाम से मनाएं। उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।